Subscribe Indian News Analysis channel and press the bell icon for the latest defense updates.
अन्य हिंदी के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है, जहां आपके लिए लेकर के आते हैं टॉप अपडेट्स को। आज के अपने अपडेट की शुरुआत करेंगे Argentina Airforce से आई एक अपडेट से। Argentina की वायुसेना में इस समय एक बड़ी उठापटक चल रही है। एक तरफ जहां Argentina अपने लिए फाइटर एयरक्राफ्ट को खरीदने के लिए इच्छुक है, या ये कह लें Argentina की वायुसेना फाइटर जेट्स को खरीदने के लिए इच्छुक है, तो वहीं Argentina के प्रेसिडेंट ने अभी ये कहा था कि अभी कोई भी हालिया जो प्रोक्योरमेंट जिसकी बात चल रही थी वो नहीं होने वाला है। लेकिन एक चौंकाने वाली रिपोर्ट इसी बीच सामने आई है। आईडीआरडब्ल्यू की रिपोर्ट में ये बताया जा रहा है कि बहुत जल्द Argentina का एक डेलीगेशन भारत आने वाला है, जिसमें उनके pilots और टेक्नीशियंस होंगे जो कि Tejas का एक डिटेल इवैल्यूएशन करेंगे। और उनका ये जो इवैल्यूएशन है ये वर्ष 2023 एरो India में, यानी इसी वर्ष एरो India में किया जाएगा, जहां पर वह Tejas मार्क वन फाइटर के बारे में जो जानकारी है वो प्राप्त करेंगे। इसके पहले डिफेंस एक्सपो में भी उनका एक डेलीगेशन आया था, जहां पर उन्होंने Tejas और एलसीएच के बारे में जानकारी प्राप्त करी थी। लेकिन डिफेंस एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि इस समय कोई भी निर्णय Argentina की वायुसेना ले, इसके चांसेस काफ़ी कम है, क्योंकि जिस प्रकार की उठापटक वहां पर चल रही है उसको देख करके ये अंदाज़ा लगाया गया है कि शायद अगले वर्ष तक इस पर कोई निर्णय ना आए। हमारी अगली बड़ी अपडेट मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से आ रही है। भारत सरकार या ये कह लें मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा एक बड़ा निर्णय बहुत जल्द लिया जाएगा, और यह है Indian Navy शिप्स को रिफ्यूल करने के लिए जो टैंकर्स हैं उनकी खरीद की जाएगी। हालांकि रिपोर्ट में ये बताया जा रहा है फिलहाल मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस एक tankership को लीज पे लेने के बारे में विचार कर रही है, जो कि तकरीबन तीन वर्षों के लिए होगा, और ये Indian Navy की जो शिप्स हैं उनको रिफ्यूल करने में एक अहम भूमिका निभाएंगे। वहीं बताया ये जा रहा है कि एक टैंकर को खरीदने का प्लान भी चल रहा है सामने, जहां पर बाई इंडियन कैटेगरी के अंतर्गत जो टैंकर है वो खरीदा जाएगा, जिसमें इंडिजिनस कंटेंट 60% से ज़्यादा होगा और ये Indian Navy की सारी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने में सक्षम भी होना चाहिए। रिपोर्ट्स क्लेम करती हैं कि कॉन्ट्रैक्ट साइन होने के 10 महीनों के अंदर जो ये टैंकर है ये मुंबई नेवल हार्बर में होना चाहिए या उनको डिलीवर हो जाना चाहिए। हमारी अगली अपडेट Indian Army को लेकर के आ रही है। Indian Army के द्वारा एक रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल इशू किया गया है, जहां पर उन्होंने 300 की संख्या में जो लॉजिस्टिक रफ टेरेन व्हीकल्स हैं इनकी खरीद की बात करी है, जो कि एक फास्ट ट्रैक प्रोक्योरमेंट होगा और ये बाई इंडियन कैटेगरी के अंतर्गत किया जाएगा। अगर हम लॉजिस्टिक रफ टेरेन व्हीकल्स की बात करें तो ये highly mobile multi configurable rough terrain vehicles होती है, जो कि हर प्रकार के एरिया में ऑपरेट करने में सक्षम होती है। बेसिकली इन्हें medium to high altitude areas में ऑपरेट करने के लिए लिया जा रहा है। ये काफ़ी खास होती है। इसमें ड्राइवर और उनके जो दूसरे साथी हैं उनके बैठने के अलावा सामान रखने की भी अच्छी व्यवस्था होती है। और Indian Army की जो रिक्वायरमेंट है अगर हम उसकी बात करें तो उनकी रिक्वायरमेंट ये है कि ये रफ टेरेन जो व्हीकल्स हैं ये एक टन से कम होनी चाहिए वजन में और ये डेढ़ सौ किलोग्राम तक का पेलोड कैरी करने में सक्षम होनी चाहिए। इनमें फोर बाय फोर जो ड्राइव सिस्टम है वो होना चाहिए, जो कि सेलेक्टेबल होना चाहिए। इसके अलावा ये सोलह हज़ार फीट या उससे ऊपर का जो एल्टीट्यूड है वहाँ पर ऑपरेट की जा सके और इन्हें चिनूक और मी ट्वेंटी सिक्स जैसे जो हेलीकॉप्टर्स हैं इनसे टो करके ट्रांसपोर्ट भी किया जा सके।
हमारे अगली बड़ी अपडेट आर्मेनिया को लेकर के आ रही है। कल के रिपोर्ट्स में आपको पता चली गया होगा कि आर्मेनिया इस समय अपने सुखोई थर्टी के जो फाइटर pilots हैं उनके लिए भारत से मदद चाहता है। आर्मेनिया ये चाहता है कि वो भारत की एक्सपर्टीज़ का इस्तेमाल कर रहे हैं अपने pilots को ट्रेन करने में। दरअसल आर्मेनिया और अजरबैजान का जब युद्ध हुआ था तो उस समय आर्मेनिया के जो Su-30 के pilots थे वो तैयार नहीं थे और उस समय आर्मेनिया के पास सिर्फ सुखोई थर्टी से लॉन्च करने के लिए अनगाइडेड रॉकेट्स ही थे। लेकिन अब आर्मेनिया न सिर्फ ये चाहता है कि वो भारत की एक्सपर्टीज़ का इस्तेमाल करें, बल्कि आर्मेनिया का प्लान सामने ये भी आया है कि भारत की एक्सपर्टीज़ के अलावा इंडियन जो वेपन्स हैं वो भी सुखोई थर्टी के लिए वो अपने कंसीडर कर रहे हैं, क्योंकि भारत के जो वेपन्स हैं वो ऑलरेडी सुखोई थर्टी एम के आई का हिस्सा हैं और उनके अलग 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 टेस्ट को आयोजित किया गया और वो प्रूवन भी हैं। और इसीलिए आर्मेनिया ये चाहता है कि भारत से जो हथियार है सुखोई के वो भी खरीदे जाएँ और भारत भी इसकी मदद करने के लिए पूरी तरीके से तैयार है। आर्मेनिया के जो S U thirty fighter jets हैं वो काफ़ी नए माने जाते हैं और अगर भारत इस पूरे के पूरे प्रोग्राम में उनका समर्थन करता है तो एक्सपर्ट्स ये मानते हैं आने वाले समय में दोनों देशों के जो सैन्य संबंध हैं वो एक नए स्तर तक पहुँच सकते हैं। हमारी अगली बड़ी अपडेट बांग्लादेश को लेकर के है। बांग्लादेशी आर्म फोर्सेज को लेकर के रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है कि बांग्लादेशी आर्म फोर्सेज भारत की 500 मिलियन डॉलर्स की जो लाइन ऑफ क्रेडिट है उसका इस्तेमाल मिलिट्री परचेजेस के लिए कर सकते हैं, जहां पर बांग्लादेश की सेना के द्वारा भारत से जो एस यू वीज़ है और ट्रक्स हैं इनकी खरीद की जा सकती है। वहीं कुछ रिपोर्ट्स में ये भी क्लेम किया जा रहा है कि जो बुलेट प्रूफ जैकेट्स का ऑफर है भारत का उसको भी बांग्लादेश कंसिडर कर रहा है। अगर हम हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट की बात माने तो कई एस यू वीज़ और ट्रक्स इस समय बांग्लादेश के रेडार पे हैं, जिनमें बेसिकली टाटा और महिंद्रा का मेन नाम सामने आया है, जो कि इस समय ट्रायल से अपने गाड़ियों को गुजार रहे हैं और माना जा रहा है कि बहुत जल्दी बांग्लादेशी मिलिट्री के द्वारा जो ऑर्डर्स हैं वो दिए जाएंगे। अगर हम मौजूदा समय में बात करें तो बांग्लादेश की आर्मी टाटा हेक्सा जो कि फोर बाई फोर कार है उसको इस्तेमाल करती है, जिसको टाटा के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। इसके अलावा भारत बांग्लादेश की मदद उनके मी सेवेंटीन हेलीकॉप्टर और मिग ट्वेंटी नाइन जेट्स के जो मेंटेनेंस हैं, स्पेयर्स हैं, उनके क्षेत्र में भी बांग्लादेश की मदद करने के लिए भारत इच्छुक हुआ है। हमारी अगली बड़ी update defence research and development organisation यानी DRDO से आ रही है। DRDO के द्वारा इस समय Indian Army के लिए एक ऐसे विशेष रोबोट पर काम किया जा रहा है जो कि Indian Army के सोल्जर्स का जो फिजिकल स्ट्रेन है किसी भी ऑपरेशन के दौरान उसको कम करने में अहम भूमिका निभाएंगे, क्योंकि ये विशेष रोबोट न सिर्फ Indian Army के एमुनिशंस को कैरी करेंगे, सोल्जर्स के एमुनिशन को कैरी करेंगे, बल्कि जो राशंस हैं और दूसरे जो ज़रूरी साजो सामान हैं उनको कैरी करेंगे और इससे सैनिकों का जो भार है वो ज़रूर कम होगा। दरअसल ये जो रोबोट है ये काफ़ी खास होंगे और ये टीम के साथ ही चलेंगे बिना उनके मिशन को इंटरफेयर किए। दरअसल इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया जाएगा जो कि इन रोबोट्स को इतनी समझदारी प्रदान करेगा कि ये टीम के साथ अपने तालमेल को मिलाए रखें और बार-बार इनको इंस्ट्रक्शन देने की ज़रूरत ना पड़े। और अगर किसी मिशन के दौरान कोई सोल्जर इंजर्ड भी हो जाता है तो वहाँ से उनको बचाने की जिम्मेदारी भी इन रोबोट्स के कंधों पर ही होने वाली है। दरअसल ये रोबोट कमांड्स को फॉलो तो करेंगे, लेकिन बार-बार इन्हें जो कमांड है वो सोल्जर से नहीं लेनी पड़ेगी दो और इन्हें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की सहायता से ऑपरेट भी किया जा सकेगा।
हमारी अगली बड़ी update S U fifty seven Felon को लेकर के आ रही है। S U fifty seven Felon को लेकर के हम तो ये जान गए हैं कि रशिया ने इनका इस्तेमाल यूक्रेन के अगेंस्ट कर लिया है, लेकिन रिपोर्ट्स में अब ये क्लेम किया जा रहा है वेस्टर्न मीडिया की कि ये एयरक्राफ्ट अपने स्टेल्थ को लेकर के जितना क्रिटिसाइज़ किया गया था, रियल लाइफ में ये उतना ही ज़्यादा अच्छा बन के सामने आया है। दरअसल इसने तकरीबन चार से पाँच मिशन में भाग लिया था और उसमें ये जाता है, एनिमी के एयर डिफेंस सिस्टम्स को तबाह करता है और बिना डिटेक्ट किए हुए ये वापस लौट भी आता है। वहीं वेस्टर्न मीडिया इस चीज़ को लेकर के ज़्यादा चिंतित है कि इनका जो S seventy hunter drone है, जो कि लगभग 2024 में रशियन एयरफोर्स को ज्वाइन करने के लिए तैयार है, उसके आने के बाद इन एयरक्राफ्ट की कैपेबिलिटी और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि उस ड्रोन को बनाया ही इसलिए जा रहा है कि जो एनिमी एयर डिफेंस है उनको पेनिट्रेट किया जा सके और वो भी सिक्स जेन कैपेबिलिटी के साथ में आएगा और वो तकरीबन दो दशमलव आठ टन के जो पेलोड्स हैं उनको कैरी करने में सक्षम होगा। रिपोर्ट्स में क्लेम किया जा रहा है कि उसको कंट्रोल करने के लिए सुखोई थर्टी एम के आई का एक ट्विन सीट वेरिएंट भी तैयार किया जा रहा है, जो कि S-70 के Swarm को कंट्रोल करेगा, यानी कई ड्रोन्स को एक साथ उसके माध्यम से कंट्रोल किया जा सकेगा और वो बड़े बॉम्बर जैसे कि टी यू वन सिक्सटी हो गया या दूसरे जो बॉम्बर्स हैं जो कि हाइपरसोनिक missiles को कैरी करते हैं उनके लिए एक सुरक्षित रास्ता बनाएगा और उसका इस्तेमाल करके वो बड़ी स्ट्राइक्स करने में सक्षम होंगे। हमारी अगली बड़ी अपडेट पाकिस्तान को लेकर के है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हालात क्या हैं ये हम सब जानते हैं और टीटीपी किस प्रकार चुन चुन कर पाकिस्तानी सैनिकों को मार रही है ये भी हमसे अब छिपा नहीं है। और आप इस मामले की गंभीरता का अंदाज़ा इसी से लगा सकते हैं कि पाकिस्तान ने अपने जितने भी तुर्किश और चाइनीज़ ड्रोन्स हैं उनको अफगान बॉर्डर की तरफ भेजना शुरू कर दिया है, जहां पर वो अफगानिस्तान के बॉर्डर पर नज़र बनाएंगे और किसी भी मिलिट्री कार्रवाई की स्थिति में वो जो जवाबी हमला है वो करने के लिए खुद को तैयार कर रहे हैं। अब यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार टीटीपी ने पाकिस्तानी आर्मी, जिसको नंबर वन आर्मी कहा जाता है पूरी दुनिया में, उसके नाक में दम करके रखा है और ऐसा कोई भी दिन अब नहीं जा रहा है वहाँ पर जब पाकिस्तानी सेना के ऊपर अटैक्स ना हो रहे हों। और गरी, गंदी बात यहाँ पर यह है, या पाकिस्तानी नज़रिए से अगर हम बात करें तो उनके लिए बुरी बात यह है कि वो इस पूरे अटैक को रोक भी नहीं पा रहे हैं और खुल के उन पर ऊपर ये अटैक चल रहे हैं। तो फिलहाल के वीडियो में बस इतना ही। आपने वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं कल के अपने नए एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद।